अस्सलामुअलैकुम my dear friends, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज है 5th रमज़ानुल मुबारक यानी कि 5वां रोज़ा और पहले अशरे का आज हो गया है निस्फ। I hope आप लोगों का रमज़ान बहुत ही अच्छा गुजर रहा होगा। उसके साथ साथ आज मैं अपने किचन में बनाने जा रही हूँ बहुत ही रिफ़्रेशिंग सा drink जो कि है Gur Ka Sharbat. वैसे भी हमें चीनी की निस्बत गुड़ और शक्कर का इस्तेमाल ज़्यादा करना चाहिए because जो चीनी है वो हमारी हेल्थ के लिए अच्छी नहीं है। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए आज हम बनाएंगे Gur Ka Sharbat. उसके लिए हमें जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो हैं गुड़ as required, fresh mint leaves हमें चाहिए, water 1.5 glass, lemon juice हमें चाहिए 2 tablespoon, salt according to taste आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, चिया सीड्स हमें चाहिए 2 टेबलस्पून, आइस जितनी आपको ज़रूरत हो उतनी आप ऐड कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं अपना प्रोसेस। सबसे पहले हम लेंगे गुड़। गुड़ को हम लोग किसी भी नाइफ़ की मदद से हम लोग छोटे छोटे पीसेस में कन्वर्ट कर लेंगे। इस तरह से जब ये स्मॉल पीसेस में कन्वर्ट हो जाएगा तो इसको डिज़ोल्व करने में हमें आसानी होगी। नेक्स्ट हम लोग एक बाउल लेंगे, उसमें हम डालेंगे हाफ कप पानी और उसके अंदर ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून चिया सीड्स। इसको तकरीबन 15 से 20 मिनट तक के लिए सोक रहने देंगे इसमें। अब हम लेंगे ब्लेंडर, उसके अंदर ऐड करेंगे तकरीबन 1.5 ग्लास ऑफ वाटर। आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। अब हम उसके अंदर ऐड करेंगे गुड़। नेक्स्ट इसके अंदर जाएंगे चिया सीड्स जिनको हमने भिगो के रखा था। नेक्स्ट इसमें ऐड करेंगे मिंट लीव्स। मिंट के साथ किसी भी drink का बहुत अच्छा टेस्ट आता है क्योंकि मिंट बहुत ही रिफ़्रेशिंग होता है और इफ्तार में मिंट वाला कोई भी drink बहुत ही ज़्यादा आपको रिफ़्रेशिंग फीलिंग देता है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे सॉल्ट। सॉल्ट इसके अंदर जाएगा तकरीबन 1 टीस्पून। लेमन जूस इसके अंदर जाएगा 2 टेबलस्पून। सब चीज़ों को अच्छे तरीके से अब हम ब्लेंड कर लेंगे। अच्छे से ब्लेंड करना है ताकि सारी चीज़ें जो हैं बिल्कुल होमोजेनाइज हो जाएं।
अब हम लेंगे एक सर्विंग जग जिसके अंदर आपने इसको सर्व करना है। उसके अंदर हम बॉटम में डालेंगे आइस क्यूब्स। आइस क्यूब्स आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। नेक्स्ट हमने जो drink बनाया है वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। आप इसका कलर देख सकते हैं, बहुत ही कूल सा रिफ़्रेशिंग सा कलर है। इसके अंदर हम ऐड करेंगे कुछ लेमन के स्लाइसेस और ऊपर थोड़ा सा ऐड करेंगे फ्रेश मिंट। लीजिए, हमारा बहुत ही रिफ़्रेशिंग सा Gur ka Sharbat with mint flavour ready हो गया है। आप आज ही इसको रेडी करें, इसको तैयार करें और अपने दस्तरख्वान पर सर्व करें। बहुत रिफ़्रेशिंग है ये drink और डिफरेंट डिफरेंट ड्रिंक्स रमज़ान में अच्छे लगते हैं। सो आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ख्याल रखें, दुआ में हमें भी याद रखें, अच्छे से रमज़ान को गुजारें। स्टे ब्लेस्ड, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।